हेलो, कैसे हैं आप लोग? preetidiaries में आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है। मैं आज बनाने वाली हूँ khire ka raita। तो मैं सबसे पहले खीरे को धो लिया है मैंने, पहले धो लिया है मैंने, फिर मैं उसे छील रही हूँ क्योंकि मैंने अच्छे से धोया, धोते हुए मैंने नहीं दिखाया तो आप लोग बोलेंगे कि धोई नहीं है, तो इसीलिए मैं पहले ही बता दूँ कि मैंने खीरे को अच्छी तरह से धो कर रख लिया था, फिर मैंने उसे छील लिया। अब इसे मैं कद्दूकस कर लूँगी, एकदम महीन कद्दूकस करना है खीरे को, तो जल्दीबाजी बिल्कुल भी नहीं करें, नहीं तो इससे उंगली भी कट सकती है। मेरी कई बार कट चुकी है, इसीलिए मैं बता रही हूँ बिल्कुल सावधानी से करना है इसको, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा बारीक होता है और पता ही नहीं चलता है। इसीलिए मैं इसे जब करती हूँ तो मैं सावधानी से करती हूँ। अब मैंने इसमें हरी मिर्च डाला है, अब दही डाल रही हूँ। दही डालने के बाद मैं थोड़ा मिला लूँगी। दही आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा डाल सकती हैं। फिर मैंने मिर्च पाउडर डाला है। मिर्च पाउडर डालने के बाद इसमें मैं डालूँगी नमक, काला नमक, और इसे मिला लूँगी मैं। आ, मैं सादा और काला नमक दोनों डाल रही हूँ। मैं थोड़ी सी दही और डालूँगी क्योंकि मुझे कुछ कम लग रहा था, तो इसीलिए मैं इसमें दही डालकर इसे अच्छी तरह से मिला लूँगी। मेरे घर में धनिया पत्ता नहीं है, इसीलिए मैं नहीं डाल रही हूँ, आप लोग डाल सकते हैं। अब मैं इसमें डालूँगी भुना हुआ जीरा पाउडर। मैंने तवे पर जीरा को रख कर भून लिया, फिर उसे पाउडर बना लिया है। अब मैं इसमें वो डालूँगी। बस तैयार है। दो मिनट में बनकर ये रेडी हो जाता है और टाइम भी नहीं लगता और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। रोटी सब्जी के साथ इसे खाने में ये रायता बहुत ही अच्छा लगता है। जब तक खाने में चटनी ना हो, रायता नहीं हो, तब तक खाने का टेस्ट कहाँ आता है। तो आप लोग भी जल्दी जल्दी से इसे बनाइए और खाइए। आप लोग को ये पसंद आया हो तो इसे लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा।